विकास दिविकीरती कहते हैं मेरा सारा जीवन पुस्तकों में बीता है मैंने ट्विटर पर जीवन नहीं बिताया सारा जीवन पुस्तकों में बीता बंधू लेकिन आपको ये पता नहीं चला कि क्या सच है और क्या जूट है आप शंबूक बद जैसी जूटी खताओं को नान से दिरिष्टी नाम के संस्थान ने पैदा किया? ये कौन से दिव्यकिर्टी से पढ़कर आया है? नजाने कितनी दिव्यकिर्टी है इनकी? शायद दिव्य शब्द का अर्थ भी ठीक से नहीं बता पाएंगे. दिव्यकिर्टी शब्द की बात करते हैं. जो वामपंथी पाक इनका तो चरित्र होता है, ये जिस संस्कृति जिस सभेता में रहे हमेशा उस संस्कृति उस सभेता के खिलाब काम करते हैं, तसलीमा नस्रीन है, जब तक वो बंगला देश में खाई, रही वो खुब मुसल्मानों के खिलाब बोली, जब तक उनसे पीडित रही खुब मुसल कि इन्हों ने उस शिक्षा विवस्ता को पूरी तरह बरबाद करके रख दिया जो प्राचीन काल से हमारी चली आ रही शिक्षा विवस्ता दी और उस शिक्षा विवस्ता के बरबाद होने के बाद एक लॉबी पैदा हुई आप विकास दिव्यकीर्ती को कोई व्यक्ति मत मानो ये एक लॉबी है ये एक मानसिक्ता है ये एक विचारधारा है जो इस देश की जडों में जहर डाल रही है ये ये नहीं बताएंगे के राम कौन थे ये बताएंगे के राम ने राम के संबंद में जो कुछ कहा गया वो क्या था अब बंधुओं तनिक मेरी एक बात सुनो उसने एक प्रमाण महाभारत से दिया रामायन के संबंद में अब मैं तनिक महाभारत के संबंद में आपसे थोड़ी सी चर्चा करना चाहता हूँ महाभारत जो ग्रंथ है इसका जो पहला नाम है वो जै सहींता है और जै सहींता साड़े 4,000 शलोकों से रिशी व्यास ने लिखी थी कितने शलोक? और उनके जीतेजी उनके शीशों ने साड़े 5,000 शलोक इसमें और मिला दिये टोटल कितने बन गए? 10,000 अगर मैं ये माननू के रिशी ब्यास ने उन साड़े 5,000 शलोकों को मान्यता दे दी होगी तो मूल गरंत जो है वो कितने का हो गया जब ये साड़े 4,000 शलोकों का था तो इसका नाम ता जैसेही था जब इसमें साड़े पांच हजार ओर मिला दिये गए दस हजार शुलोकों का एक ग्रंत बन गया तो इसका नाम बन गया भारत और आज इसमें डेड़ लाख शुलोक पाए जाते हैं इसलिए इसे कहते हैं महा भारत अरे भाया मूल तो केवल दस हजार है और एक लाख चालीस हजार क्या है मिलावट है वो जो शोध करता है जो लललन टोप के उस न्यूज में उस वीडियो में इतनी सारी किताबें लेकर बैठा क्या उसने कभी शोध किया कि इसमें मिलावट कितनी है क्या उसने शोध किया प्रगती शीलता इसे भी कहते हैं कि हम ये विचार करें कि कितना शुद्ध है कितना अशुद्ध है इसका भी नाम प्रगती शीलता है बात करता है कि तुलसी दास एक प्रगती शील कवी थे कितने प्रगती शील कवी थे तुलसी दास देखो तुलसी दाव उच्च कोटी के क कवीते मैं भी स्विकार करता हूं मनाने करता हूं क्या बढ़िया कवीता उन्होंने लिखी है उनके काव्यकी मैं प्रशंसा करता हूं प्रशस्ति पढ़ता हूं कि कवी बहुत अच्छे हैं तुलसी दास लेकिन सुनो दोनो राम दो हैं एक राम तुलसी के हैं और एक राम बालमी की के हैं दोनो राम में अंतर है तुलसी दास के राम भगवान से एक सामन मनुष्य जो सुखों और दुखों में खेलता है वहां तक आने की यात्रा है लेकिन बालमी के के राम एक सामन मनुष्य से महा मानव विश प्रगति शीलता किसे कहते हैं उठना प्रगति शीलता है या गिरना प्रगति शीलता है आप इसका अंदाजा नहीं कर सके आप शंबूकवद जैसी जूटी खताओं को नाना प्रकार की जूटी किताबों से निकाल कर टीवी पर परोस रहे हैं अरे आप आई-एस क्या बना रहे हैं जो आई-एस आपके माध्यम से बनेगा मैं शर्त लगा कर कहता हूँ अच्छा मुझे एक बात बताओ इस देश में इतने आई-एस आई-पि-एस अधीकारी हैं इतने डी-एम-एस डी-एम घूमते हैं क्या ये सारे बुद्धिमान हैं? अगर ये बुद्धिमान होते हैं तो क्या इनकी नाक के नीचे इतना ब्रष्टाचार होता है? एक नियाय धीश बैठा होता है नियाय धीश नियाय कर रहा है और उसकी बगल में बैठा हुआ एक आदमी अगली तारीख लगाने का पचास उर्पिया लेता है पचास उर्प दिव्वचिरती से पढ़कर आया है नजाने कितनी दिव्वकिरती है इनकी शयद दिव्वचब का अर्थ भी ठीक से नहीं बता पायेंगे दिव्वकिरती शब्द की बात करते जो श्लोक इनोने उस न्यूज चैनल पर पढ़ा उस श्लोक में छे गलतियां है पढ़ने में I.S. तयार कर रहे हैं उस लोग को पढ़ते हुए इननोंने 6 गलतियां की हैं हां ये कह सकते हैं कि मैंने संस्कृत नहीं पढ़ी है इसलिए मुझसे गलतियां हुई है Dr. Kalpana ने संस्कृत पढ़ी है इसलिए वो गलतियां नहीं कर रहे हैं लेकिन मैं ये कहता हूँ भाईया यही तो मैं कह रहा हूँ कि तुने संस्कृत नहीं पढ़िये तुने संस्कृत नहीं पढ़िये इसलिए संस्कृत साहिते पर टिपणी करने की तेरी योकात है यही नहीं है यही नहीं तु क्या टिपणी करेगा तु टिपणी नहीं कर सकता एक आसर जनक बात है अगर आप सावधानी से देखें एक विक्ति को समझना है तो केवल उसकी बात नहीं सुननी है आपको उसका जीवन उसका आचरन उसके हाव भाव व्यभार भी देखने पड़ते हैं बड़े मंदमंद हसते हुए वो कहता है कि मेरी जीव चल जाएगी मेरे मूँ में अंगारे आ जाएगे कहना नहीं चाहता हूँ लेकिन कहना क्यों कहना पड़ रहा है तुझे क्यों कहना पड़ रहा है ये बताओ, इस वीडियो को जारी करने से रोका जा सकता था या नहीं? क्यूं जारी किया गया? अरे उसके पीछे एजेंडा है भाईया और एजेंडा आज का नहीं, 1400 साल पुराना एजेंडा है, 1400 साल पुराना ये एजेंडा आज का नहीं है ये एजेंडा वो है जब पहली बार इस देश पर एक आदमी ने हमला किया था क्या नाम था उसका पहला हमला बोलो किस ने किया था बोलो मुहम्मद बिन ना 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 नए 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 पहला हमला कासिम का नहीं था पहला हमला मुहम्मद था भी हाँ इसका नाम बिन कासिम था बिन कासिम था और दूसरा हमला ने किया अब की बार इसका नाम गजनवी था तीसरा हमला फिर अब की बार इसका नाम क्या था गोरी था इसके बाद फिर हमला महमला इसका नाम बाबर था फिर हमला किया फिर खिंजी था फिर हमला किया और यह जो अब हमला हुआ है इसका नाम यदि तुम सचेत नहीं हुए तो बंधूओं संस्कृति और सभ्यता इसकदर नश्ट होगी कि यह जो व्यक्ति है ना विकास दिव्यकीर्थी, मैंने तो खेर पहली वार सुना है, हाला कि मुझे किसी और ने भी बताया थे, लेकिन मैंने उसे authentic source नहीं माना, लेकिन जब डॉ ख़रण भी यह हो बताने का, ताकि यह दुनिया को यह बता सके हैं, के आर यह समाधी जवान detto का है, यह भी आपके घुटने काटने वाली बात है, यह लेकिन मैं विकास दिव्यकीर्थी को खुले मंज से चुनोती नहीं तो, तो थाबित कर जो श्रूख तुने पढ़ाए वो प्रक्षिप्त नहीं है साबित कर ये प्रक्षिप्त नहीं है और ये मूल श्लोक है ये मूल श्लोक है ही नहीं बंदूओं महाभारत में मैंने आपको बताया कि एक लाख चालिस हजार श्लोकों की मिलावट है रामायन रामायन केवल 24,000 श्लोकों से लिखा गया महा कव्य है लेकिन वर्तमान में रामायन में बालमी के कृत रामायन में सवा लाख से ज़्यादा श्लोक मिलते है इतने मिलावट है और इतने मिलावट को अब यह मिलावट की किनों ने ये मिलावट भी बिना मूच की दाड़ियों ने किये ये भी समझ ले ना बिना मूच की दाड़ि समझ गए के नहीं कोई बात नहीं मैंने तो दुपेर भी बताया था प्राप्त करने की दोई चीज होती है या तो मोक्ष या तो वीरगती दोनों में कोई मिल जाए उसी में आनंद है हमें तो वो इंदिक्षत नहीं है लेकिन ये सुनो कि ये आदमी और ये विचारधारा ये जो संस्कृति है ये संस्कृति जो करना चाहती है उस संस्कृति की आप कल्पना नहीं कर सकती बंधू मैं एक आखरी बात आपसे कहना चाहता हूँ इस विकास दिविकिर्ती ने कभी इस बात पर शोध किया कि राम जी को बनवास हो गया राम जी जंगल में चले गए और राम जी 14 साल जंगल में रहे चौदवे साल में राम जी का जगड़ा हो गया उसकाल के अमेरिका के साथ राम उसकाल का अमेरिका था के नहीं था था ना उसकाल के अमेरिका के साथ राम जी का जगड़ा हुआ चौदवे साल में लेकिन उससे पहले तेरा साल भी थे बोलो तेरा साल किसलिए भी थे नरेंद्र मोदी जी का एक पुत्र होता और वो पुत्र किसी कारण से उसे गाउं गाउं बस्ती बस्ती भटकना पड़ जाता तो ये बताओ उसे बिक्षा मांगने की जरूरत पड़ती है लोग रोटी दे के सेलफी खिचवारे होते उसके साथ बीड लग जाती हाईवे जाम हो जाते के नरेंद्र मोदी का लड़का आ रहा है और लोग किसी भी तरह उसके निकट जाने का प्रियास करते बोलो हाँ के ना राम जी कौन थे चक्रवर्ती राजा दशरत के पुत्र थे क्या उसे रोटी खाने के लिए भिक्षा की जरूरत होती क्या उसने भिक्षा किसे कहते हैं प्रगति शीलता विकास दिविकीर्ती जी सुनना इस बात को कि प्रगति शीलता किसे कहते हैं मैं बताता हूँ राम जी के 13 साल जंगल में बीते लोगों का उत्थान करते हुए राम जी के 13 साल जंगल में बीते जिन गाउं जिन बस्तियों जिन आदिवासियो के पास जिन जंगलों में रहने वाले वानरों वानरों समझते हो नगर में रहने वाला नागर और वन में रहने वाले वो लोग जो वान में रहकर अपना जीवन जीते थे उनके बीच में घुमते थे जहां पाटशालाएं नहीं थी वाँ पाटशालाएं खुलवाई जहां ब बिजलियों को वहाँ उन घरों तक पहुंचाया जहां तक बिजलिया नहीं थी और उन्होंने अपना सारा समय इसी काम में बिताया क्यों बिताया इस काम में